डॉक्टर के लिए इट लगाने का कारण है डॉक्टर कॉमन जेंडर है ध्यान से मेरी बात सुनो एक दिन पहले भी बताई थी जेंडर चार तरहां के हैं पहला फैमेनिन फीमेल के लिए शी लगाते हो दूसरा मस्क्यूलिन मेल्स के लिए ही लगाते हो तीसरा जेंडर होता ह निर्जीव चीजों के लिए it लगाते हो चोथा जेंडर होता है common gender ऐसी चीजों के नाम जिने देखकर ये पता ना लग पाए कि बात male की हो रही है या female की उसे कहते है common gender और common gender के लिए भी क्या लगता है it लगता है इसलिए doctor के लिए मैंने क्या लगाया it आप सब के हिसाब से teacher के लिए क्या लगना चाहिए वो भी तो common gender है male भी और female भी child के लिए क्या लगना चाहिए फिर से common gender है baby के लिए क्या लगना चाहिए it समझ में आई बात तो जहां पर आपका common gender आ जाए आप उसके लिए हमेशा क्या लगाओगे it एक बात और भी है यहाँ जो मैंने गलती क करते देखाए बच्चों को, common gender के लिए it लगता है और it singular होता है, अगर वो common gender तो है पर plural है, तो it नहीं लगेगा, तो they लगेगा, they, यानि student है तो it है, students है तो they है, teacher है तो it है, teachers है तो they, doctor है तो it है, doctors होता तो they होता, क्योंकि it singular को दिखा सकता है, plural को, नहीं, तो common gender का plural अगर होगा, तो उसके लिए they, common gender अगर singular होगा, तो उसके लिए it, रख लोगी के याद, sure हो